अब आप बाकी चार प्रॉब्लम्स खुद से सॉल्व करिए, खुद से अटेम्प्ट करिए, उसके बाद रिमेनिंग चारों क्वेश्चन का सोल्यूशन वीडियो देखिए। अब हम लोग प्रॉब्लम नंबर टू सॉल्व करते हैं। इसमें आप देख रहे हैं कि ये x to the power x की एक पूछ यहाँ पर लगी हुई है और पिछले किसी प्रॉब्लम में मैंने बताया था कि x to the power x अगर है तो उसको आप कोई नया वेरिएबल y या t मान लीजिए और इसको जब हम लोग डिफ्रेंशिएट करेंगे तो one plus L N x वगैरह का टर्म आ जाएगा। तो देखते हैं क्या होता है। हम लोग सबसे पहले x to the power x को y मान लेते हैं। अब इसका डिफरेंशियल कोएफिशिएंट कैसे फाइंड किया जाए, दोनों साइड एल एन लीजिए तो ये हो जाएगा L N x to the power x is equal to L N y, यानी कि x L N x is equal to L N y हो गया। इसको जब डिफ्रेंशिएट करिएगा तो x तो रहेगा ही, फिर वन बाई एक्स हो जाएगा, प्लस यहाँ पर क्या आ जाएगा, x को डिफ्रेंशिएट करने पे वन आ गया इंटू एल एन एक्स, पूरे को मल्टीप्लाई कर दीजिए डी एक्स से और यहाँ आ जाएगा one by y d y. तो ये क्या हो जाएगा one plus L N x, one plus L N x into कर दीजिए वाई, वाई क्या है x to the power x d x, this is equal to d y. तो अगर हमने x to the power x को y माना तो ये चीज़ हो जाएगा one plus L N x x to the power x d x is equal to d y. अब आप क्वेश्चन में देख रहे हैं कि न्यूमरेटर में x to the power x one plus L N x d x तो है ही, तो इस चीज़ को, इसको, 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 इन तीनों को हटा करके सीधे आप dy लिख सकते हैं। और x to the power x अगर y है, x to the power x y है, तो x to the power two x क्या हो जाएगा, इसको हम लोग ऐसे लिख दें x to the power x whole square, यानी कि ये वाई स्क्वायर हो गया, बिल्कुल सही बात है। उसी तरह जो नीचे में x to the power four x है वो क्या हो जाएगा, x to the power x इसका टू the power four, यानी कि ये हो जाएगा y to the power four, यानी कि y के टर्म्स में अगर इस इंटीग्रेंड को हम लोग लिखें तो देखिए क्या हो जाएगा, ये x to the power x L N x plus one d x, ये सब मिल करके डी वाई बन रहा है। तो y के टर्म्स में ये इंटीग्रल हो जाएगा वाई स्क्वायर प्लस वन, ये डी वाई यहाँ रहेगा ही, और नीचे में आ गया y to the power four plus one. तो अब ये किस तरह का इंटीग्रल हो गया, उसी टाइप का हो गया जो मैं अभी समझा रहा था ना आपको कि ऐसा इंटीग्रेंड हो जिसके न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में y का या x का केवल इवन पावर है। देखिए ऑड पावर नहीं है और ऑब्वियसली हाईएस्ट पावर फोर तक ही है, फोर से ज़्यादा अगर पावर होगा तो बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन को अब कैसे सॉल्व किया जाए, इसमें भी आप देखिए y to the power four plus one है, ऊपर वाई स्क्वायर प्लस वन है, तो सबसे पहले तो न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को वाई स्क्वायर से डिवाइड कर दीजिए। न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को जब वाई स्क्वायर से डिवाइड करिएगा तो ऊपर में आ जाएगा one plus one by y square, नीचे आ जाएगा y square plus one by y square, और ये डी वाई तो रहेगा ही। कभी-कभी मैं इस डी वाई या डी टी को भूल जाता हूँ तो वो तो अंडरस्टूड है कि वहाँ तो होगा ही, तभी आप इंटीग्रेशन कर रहे हैं। अब आप क्या करिएगा, आप यहाँ से देख रहे हैं कि ऊपर में है one plus one by y square, तो नीचे वाले को अगर मैं ऐसे लिख दूँ y minus one by y whole square plus यहाँ पर टू करना पड़ेगा, क्योंकि टू करिएगा तभी तो ये इसके बराबर होगा।
तो ऐसे करने से मेरा फ़ायदा है। क्या फ़ायदा होगा? अब y minus one by y का डेरिवेटिव देखिए ऊपर में है, y का डेरिवेटिव वन हो गया, माइनस वन बाई वाई का plus one by y square हो गया, जो ऑलरेडी वहाँ पर मौजूद है। तो इसलिए डिनोमिनेटर को हम लोग y minus one by y whole square लिखेंगे, y plus one by y नहीं लिखेंगे। क्यों नहीं लिखेंगे? क्योंकि यहाँ अगर प्लस कर दीजिएगा तो डेरिवेटिव में माइनस हो जाएगा, तो आपको ऊपर में माइनस चाहिए, माइनस तो है नहीं। तो डिनोमिनेटर को आप किस फॉर्म में रिप्रेजेंट कर रहे हैं, y minus one by y whole square या y plus one by y whole square, किस फॉर्म में कर रहे हैं वो सब कुछ डिपेंड करता है कि न्यूमरेटर में आपके इंतजार में कौन बैठा हुआ है। तो इसको हम लोग ऐसे लिख दें, y minus one by y whole square plus ये टू हो जाएगा। अब आप कर दीजिए कि t is equal to y minus one by y, तो डी टी क्या हो जाएगा, d t is equal to हो जाएगा one plus one by y square, पूरे का इंटू कर दीजिए डी वाई। न्यूमरेटर में क्या हो जाएगा, डी टी हो गया, डिनोमिनेटर में क्या आ जाएगा, टी स्क्वायर प्लस टू आ गया, प्लस टू को आप रूट टू होल स्क्वायर कर सकते हैं, तो ये कितना हो जाएगा, one by x square plus a square का क्या इंटीग्रल होता है, one by a tan inverse x by a, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, one by root two tan inverse t by root two. T क्या है, y minus one by y divided by root two, तो ये इसका आंसर हो गया। अब इसमें आप y की जगह वो जो भी था x to the power x वो सब सब्स्टिट्यूट कर दीजिए, क्वेश्चन सॉल्व हो गया। अब इस इंटीग्रल को सॉल्व करते हैं, इसमें भी आप ऊपर नीचे एक्स स्क्वायर से डिवाइड करिए तो क्या हो जाएगा, ऊपर में हो जाएगा वन, नीचे आ जाएगा x square plus one by x square plus one और डी एक्स हो गया। अब यहाँ पर पेच फंस रहा है, पेच ये फंस रहा है कि ऊपर में देखिए ना तो one by x square plus वाला कोई टर्म है, ना तो minus one by x square वाला टर्म है, यानी कि ऊपर में तो सिर्फ और सिर्फ वन है। तो अब हम लोग क्या करें, तो ऐसे क्वेश्चन में अब आपको क्या करना पड़ेगा कि इस वन को हम लोग, जो मैंने सिखाया था ना, one is equal to m times one minus one by x square plus n times one plus one by x square, वैसे फॉर्म में लिखते हैं। तो वैसे लिखने से क्या फ़ायदा होगा, देखिए हम लोग वन को ऐसे लिख सकते हैं, one is equal to m times one minus one by x square plus n times one plus one by x square, ऐसे लिख देते हैं। अब कुछ बच्चे जो होशियार होंगे वो डायरेक्टली भी इसको मैनिपुलेट वगैरह कर देंगे, क्योंकि देखिए यहाँ पर क्या है, वन है ना आपके पास, तो वन बाई टू कर दीजिए, यहाँ टू कर दीजिए। इस टू को मैं ऐसे लिख दूँ one plus one by x square, फिर मैं एक कर देता हूँ plus one minus one by x square, देखिए वही चीज़ आ गया ना। तो इस न्यूमरेटर को हम लोग डायरेक्टली चाहें तो मैनिपुलेट करके ऐसे लिख सकते हैं। ऐसे लिखने से क्या फ़ायदा होगा, फ़ायदा ये होगा कि अब डिनोमिनेटर को आप x minus one by x whole square उसके टर्म्स में लिखिए और एक केस में x plus one by x whole square उसके टर्म्स में लिखिए तो ये इंटीग्रल सॉल्व हो जाएगा। तो न्यूमरेटर को इस फॉर्म में लिखने के लिए मैंने ये वाला तरीका लगाया कि one is equal to m times this thing plus n times this thing आया और ये आइडेंटिटी है तो दोनों साइड इक्वल होगा। तो आप तो आप लाइक टर्म्स के कोएफिशिएंट को इक्वेट करिए तो आपको मिल जाएगा one is equal to m plus n और फिर मिल जाएगा zero is equal to minus m plus n. तो बेसिकली आपको क्या मिल रहा है कि m is equal to n और दोनों की वैल्यू आ गई हाफ। तो वही चीज़ मैंने अभी डायरेक्टली भी यहाँ पे कर दिया था ना कि यहाँ पर वन बाई टू कर दीजिए, फिर टू कर दीजिए, उसके बाद मैनिपुलेट करके लिख दीजिए। तो आप डायरेक्टली भी लिख सकते हैं। अगर आप बिल्कुल मैकेनिकल मेथड चाहते हैं तो एम और एन मान करके न्यूमरेटर में जो भी चीज़ लिखा हुआ है उसको लिखिए, that thing is equal to m times this plus n times this. तो इतना लंबा आप चाहें तो नहीं भी कर सकते हैं और आप सीधे खटाखट ये कर दीजिए कि यहाँ कर दिया वन बाई टू, यहाँ कर दिया टू, और टू के बदले हम लोग लिख देते हैं ऐसे one plus one by x square, ये एक हो गया, प्लस कर दीजिए one minus one by x square d x, बिल्कुल लिख सकते हैं। अब नीचे वाले को क्या करिएगा, अब आपके पास क्या है, दो इंटीग्रल का ये सम हो गया, तो एक इंटीग्रल को इधर अलग कर दीजिए, दूसरे को इधर अलग कर दीजिए और डिनोमिनेटर दोनों में रहेगा, लेकिन दोनों में डिनोमिनेटर को हम लोग डिफरेंट तरीके से रिप्रेजेंट करेंगे। मैं दिखाता हूँ कैसे करेंगे। इस हाफ को थोड़ी देर के लिए भूल जाइए क्योंकि हर जगह तो हाफ रहेगा ही। तो अब मैं क्या करूँगा कि इस पहले इंटीग्रल को सॉल्व करूँगा, फिर इस दूसरे इंटीग्रल को सॉल्व करूँगा और दोनों को फिर ऐड कर दूंगा। पहले इंटीग्रल को जब हम लोग सॉल्व करने जाएंगे तो देखिए क्या करेंगे, one plus one by x square ऊपर में है तो यहाँ हम लोग इसको कर देंगे x minus one by x whole square plus क्या करना पड़ेगा, इससे आपको माइनस टू यहाँ पर है तो प्लस टू एक मिलेगा, तो plus two plus one plus three यानी कि रूट थ्री होल स्क्वायर हो गया। डिनोमिनेटर में ये चीज़ है उसको हमने इस तरीके से लिख लिया, आप इसको सॉल्व करके देख लीजिएगा, दोनों सेम होगा। तो पहले इंटीग्रल को सॉल्व करने में जब ऊपर में one plus one by x square है तो हमने डिनोमिनेटर को x minus one by x whole square में ब्रेक किया। क्यों? क्योंकि इसको जब हम लोग t मानेंगे तो न्यूमरेटर में क्या आ जाएगा, dt आ जाएगा। तो इसका भी इंटीग्रल क्या हो जाएगा, अब ये तो बहुत सिंपल है ना, इंटीग्रल इसका हो जाएगा d t divided by t square plus root three whole square. इसको आप कर दीजिए तो हो जाएगा one by root three tan inverse t by root three, जहाँ पर t क्या होगा, t की वैल्यू होगी x minus one by x, और ये जो हाफ है इसको भी यहाँ पर आप मिला लीजिए। तो पहला इंटीग्रल हमने सॉल्व कर लिया। तो देखिए पहले इंटीग्रल को सॉल्व करने के लिए हमने डिनोमिनेटर को x minus one by x whole square के टर्म्स में रिप्रेजेंट किया। इसलिए किया क्योंकि पहले इंटीग्रल के न्यूमरेटर में ऊपर में one plus one by x square है, अब वही हम लोग जब दूसरा इंटीग्रल सॉल्व करेंगे one minus one by x square, तो इस चीज़ को हम लोग देखिए दूसरे तरीके से लिखेंगे। अब इसी थियरी को मैं बिल्कुल इस लेक्चर के शुरुआत में समझा रहा था, जो हो सकता है कि बहुत से बच्चों को नहीं समझ में आ रहा होगा कि कैसे ये एक ही चीज़ को दो तरीके से लिख रहा है, फिर जोड़ दे रहा है अचानक से। तो देखिए हम लोग क्यों जोड़ सकते हैं, क्योंकि हमने ऊपर में ये दोनों प्लस करके लिखा है, तो एक बार हम लोग इसका इंटीग्रल लेंगे, ठीक है, उसके बाद हम लोग फिर इसका इंटीग्रल लेंगे। ये जो अब इंटीग्रल है बेसिकली क्या हो गया, this is sum of two integral f one plus f two. तो पहले हम लोग एफ वन का इंटीग्रल फाइंड किया जो कि ये आ गया, फिर हम लोग एफ टू का इंटीग्रल फाइंड करेंगे और दोनों केस में डिनोमिनेटर सेम है, लेकिन एक केस में डिनोमिनेटर को हम लोगों ने ऐसे रिप्रेजेंट किया, दूसरे केस में देखते हैं कि डिनोमिनेटर को कैसे रिप्रेजेंट करेंगे। दूसरे इंटीग्रल को सॉल्व करने के लिए हम लोग one minus one by x square लेंगे और इसको कर देंगे x plus one by x whole square. अब यहाँ पर क्या आ जाएगा, a plus b whole square करने में एक प्लस टू ए बी का भी टर्म चाहिए, वो हमने अंदर घुसा दिया है तो माइनस करना पड़ेगा, माइनस टू, और ये प्लस वन है तो यहाँ हो जाएगा माइनस वन, तो ये माइनस वन आ जाएगा। तो ये क्लियर है सबको। ये जो डिनोमिनेटर है उसको हम लोग अब इस तरीके से लिख सकते हैं। तो जब हमने इसको इस तरीके से लिख लिया तो अब ये तो बहुत सिंपल है ना, आप इस चीज़ को u मान लीजिए या कोई भी नया वेरिएबल मान लीजिए, इसको अगर आप u मानते हैं तो ऊपर में क्या आ जाएगा, ये dx है ही, तो ये हो जाएगा ऊपर में जो है ये ऑलरेडी du है, तो क्या हो जाएगा integral du by u square minus one. इसका इंटीग्रल क्या होता है वन बाई टू ए, यानी कि one by two L N हो जाएगा u minus one, you की जगह आप लिखिए x plus one by x minus one, नीचे में आ जाएगा x plus one by x plus one. तो ये दूसरा इंटीग्रल भी सॉल्व हो गया, ये वन बाई टू है और एक वन बाई टू जो सबके साथ है वो वन बाई टू भी यहाँ पे। तो दूसरे इंटीग्रल के लिए हमने क्या किया, इस चीज़ को x plus one by x whole square minus one ऐसे रिप्रेजेंट कर दिया। ऐसे क्यों किया, क्योंकि x plus one by x का डिफरेंशियल कोएफिशिएंट ऊपर में one minus one by x square मौजूद है। फोर्थ इंटीग्रल भी इससे मिलता जुलता है, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों को आप एक्स स्क्वायर से डिवाइड करिए तो ऊपर में आ जाएगा वन बाई एक्स स्क्वायर, नीचे आ जाएगा x square plus one by x square. अब आप इस वन बाई एक्स स्क्वायर के साथ क्या करिएगा, आप जानते हैं कि हमें किस तरह का टर्म चाहिए होता है, one minus one by x square या तो ये चाहिए या फिर one plus one by x square ये चाहिए। तो वन बाई एक्स स्क्वायर के साथ मैं क्या करूं ताकि मुझे ये मिल जाए, इसको आप ऐसे कर दीजिए कि टू से डिवाइड कर दीजिए और टू से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो ऊपर में क्या आ गया टू बाई एक्स स्क्वायर, और इस टू बाई एक्स स्क्वायर को हम लोग ऐसे लिख दें one plus one by x square, बिल्कुल सही, माइनस कर दीजिए one minus one by x square, ऐसे लिख सकते हैं, डी एक्स रहेगा। तो देखिए इस तरह के क्वेश्चन में यही सब मैनिपुलेशन काम देता है। अगर आपको मैनिपुलेशन नहीं समझ में आ रहा है तो आप ऐसे कर सकते थे, ठीक है कि one by x square this is equal to m times one minus one by x square plus n times one plus one by x square, और आप m और n की वैल्यू फाइंड करते हैं तो one by two minus one by two आ जाती है। आप ऐसे भी कर सकते हैं, लेकिन जो बच्चे होशियार हो गए हैं वो सीधे देख सकते थे कि अच्छा वन बाई एक्स स्क्वायर है और मुझे one plus one by x square और one minus one by x square चाहिए, तो क्यों ना मैं टू से डिवाइड कर दूँ, टू से मल्टीप्लाई कर दूँ, तो टू बाई एक्स स्क्वायर आ गया। और इस टू बाई एक्स स्क्वायर को हम लोग ऐसे लिख दें one plus one by x square minus one minus one by x square. तो देखिए ये माइनस है तो ये जब ब्रैकेट खुलेगा तो ये माइनस माइनस मिलकर के प्लस हो जाएगा और वन माइनस वन कैंसिल हो जाएगा। तो ये करने से क्या फ़ायदा हुआ? फ़ायदा ये हुआ कि नीचे में है x square plus one by x square, इसको अभी अब मैं x minus one by x whole square के टर्म्स में या x plus one by x whole square के टर्म्स में रिप्रेजेंट कर सकता हूँ। तो ये अब आपको बेसिकली दो इंटीग्रल मिल गया, एक तो ये पहला इंटीग्रल और ये वाला दूसरा इंटीग्रल, और दोनों का माइनस करना है। पहला इंटीग्रल जब हम लोग फाइंड करेंगे तो क्या करेंगे, one plus one by x square है, ऊपर में प्लस है तो यहाँ कर देते हैं x minus one by x whole square plus यहाँ करना पड़ेगा हमें टू, प्लस टू इसलिए करना पड़ेगा क्योंकि आप प्लस टू करिएगा तभी इसके बराबर आइएगा। अब इस x minus one by x को टी मान लीजिए तो ऊपर में हो जाएगा डी टी, तो आपको क्या मिल जाएगा d t by t square plus two, ये क्या हो जाएगा टू को आप लिख सकते हैं रूट टू होल स्क्वायर, तो यहाँ जाएगा one by root two tan inverse t by root two where t is equal to x minus one by x हो गया। अब ये जो वन बाई टू है इसको ही मत भूलिएगा, लास्ट में इसको भी मल्टीप्लाई कर दीजिएगा। तो ये तो हमने पहला इंटीग्रल फाइंड कर लिया। अब ये जो मेन इंटीग्रल है वो क्या है, first integral minus this second integral. तो आपको I one minus I two find करना है और दोनों इंटीग्रल में डिनोमिनेटर सेम है, लेकिन दोनों इंटीग्रल में डिनोमिनेटर को हम लोग अलग अलग तरीके से रिप्रेजेंट करेंगे। तो फर्स्ट इंटीग्रल हमने फाइंड कर लिया। अब जब दूसरा फाइंड करने जाएंगे तो क्या हो जाएगा, one minus one by x square, तो हम लोग x plus one by x whole square करते हैं और माइनस टू करना पड़ेगा। यहाँ पर प्लस क्यों किया, क्योंकि x plus one by x रहेगा तभी इसका differential coefficient one minus one by x square आएगा और यहाँ तो डी एक्स रहेगा ही। अब इस चीज़ को u मान लीजिएगा तो क्या हो जाएगा d u by u square minus two हो गया। इसका क्या हो जाएगा one by two a l n u minus two by u plus two, वो सब करिएगा तो इसका इंटीग्रल हो जाएगा वन बाई टू ए, क्या हो जाएगा यहाँ पे टू है तो ये हो जाएगा रूट टू एल एन हो जाएगा x plus one by x minus root two divided by आ जाएगा x plus one by x plus root two ये। तो ये हो गया सेकेंड इंटीग्रल। फर्स्ट इंटीग्रल से जो आया था दोनों में माइनस कर दीजिए। अच्छा यहाँ पे one by two root two है और इस वन बाई टू को मत भूलिएगा, तो यहाँ पर one by four root two हो जाएगा। तो ये सब तो सिंपल मैनिपुलेशन है, आप लोग कर ही लीजिएगा। तो सारे क्वेश्चंस आप देख रहे हैं कि इसी मेथड से सॉल्व हो जाते हैं। तो अब लास्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। इस क्वेश्चन में थोड़ा सा पेच है क्योंकि यहाँ पे देखिए प्लस वन की जगह प्लस नाइन कर दिया है, तो आपको x minus one by x सिर्फ उससे काम नहीं चलेगा, कुछ और करना पड़ेगा। तो इसमें भी आप ऊपर नीचे एक्स स्क्वायर से डिवाइड करिएगा तो ऊपर में आ जाएगा वन बाई एक्स स्क्वायर।
यहाँ पे आ जाएगा x square plus nine by x square plus eight, ये आ गया। अब ये जो x square plus nine by x square है ना, इसको हम लोग किसके स्क्वायर के रूप में लिख सकते हैं? या तो ये होगा x plus three by x whole square ऐसे होगा, या तो ये होगा x minus three by x whole square, यही होगा ना। अब जब x plus three by x whole square करेंगे तो डिफरेंशियल कोएफिशिएंट में क्या आएगा, one minus three by x square, और इस केस में आएगा one plus three by x square. यानी कि ये जो ऊपर में महाशय वन बाई एक्स स्क्वायर बैठे हुए हैं, इसको आपको इन दोनों के रूप में रिप्रेजेंट करना है, ठीक है, इन दोनों के लीनियर कॉम्बिनेशन के रूप में लिखना है। तो अगर आपका माइंड बहुत शार्प है कि आप देखकर बता सकते हैं कि one by x square is equal to से two times this plus three times this, तो कर लीजिए, नहीं तो वो जो एम और एन वाला मेथड है जो मैंने समझाया था आप उससे करिए तो देखिए बहुत आसानी से हो जाएगा। आपको ये करना होगा कि one by x square is equal to m times one minus three by x square plus n times one plus three by x square. अब ये थ्री क्यों आया? अब तक तो हम लोग one minus one by x square ही कर रहे थे, थ्री इसलिए आया क्योंकि जो डिनोमिनेटर है वो इस तरह से रिप्रेजेंट होगा, x plus three by x whole square होगा, तो इसका differential coefficient one minus three by x square आएगा। अब इसमें आप दोनों साइड लाइक टर्म्स इक्वेट कर दीजिए तो आ जाएगा zero is equal to m plus n, क्योंकि एल एच एस में कांस्टेंट टर्म क्या है, ज़ीरो है, इधर कांस्टेंट टर्म तो ज़ीरो है और इधर कांस्टेंट टर्म क्या है, एम प्लस एन, तो zero is equal to m plus n, और इधर वन बाई एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट है वन, इधर है minus three m plus three n. तो इससे आप एम और एन की वैल्यू फाइंड कर लीजिए। तो इससे m की वैल्यू आ जाएगी minus one by six, numerator में जो महाशय है वन बाई एक्स स्क्वायर उसको हम लोग ऐसे कर देते हैं वन बाई सिक्स, और फिर आप कर दीजिए one plus three by x square minus one minus three by x square. आप डायरेक्टली भी ऐसे कर सकते थे ना, इतना लंबा करने की ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि आप देख रहे थे कि आपको one minus three by x square और one plus three by x square चाहिए। तो करने का क्या तरीका था, इसको सिक्स से डिवाइड कर दीजिए, यहाँ कर दीजिए सिक्स बाई एक्स स्क्वायर और सिक्स बाई एक्स स्क्वायर को इस तरीके से लिख दीजिए। हाँ, तो मैं तो ऐसे भी कर सकता था, वो एम और एन के चक्कर में उतना उलझना ही नहीं था। लेकिन जिन लोगों को बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप मेथड चाहिए तो उसके लिए वो एम और एन मेथड था, नहीं तो डायरेक्टली आप ऐसे लिख लीजिए कि one plus three by x square minus one minus three by x square, और नीचे वाले को हम लोग एज it is लिख देते हैं। अब ये क्या हो गया, दो इंटीग्रल का डिफरेंस हो गया, और दोनों इंटीग्रल को बारी बारी से सॉल्व करते हैं। वन बाई सिक्स को भूल जाइए, लास्ट में इसको मल्टीप्लाई कर दीजिएगा। पहला इंटीग्रल क्या है, one plus three by x square, और डिनोमिनेटर में है x square plus nine by x square plus eight. तो फर्स्ट केस में जब यहाँ पर one plus three by x square है तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, डिनोमिनेटर को ऐसे लिखते हैं x minus three by x whole square. अब यहाँ पर क्या आ जाएगा, माइनस टू ए बी करने पे आएगा माइनस सिक्स तो माइनस सिक्स आ गया तो प्लस सिक्स आपको बाहर लेना पड़ेगा, तो ये हो जाएगा प्लस फोर्टीन। इसको हम लोग रूट फोर्टीन होल स्क्वायर भी कर सकते हैं। तो पहले केस में क्योंकि ऊपर में वन प्लस समथिंग था तो यहाँ हमने x minus three by x whole square लिया। अब इसको इंटीग्रेट कर सकते हैं, इस चीज़ को अगर आप t लीजिएगा तो ऊपर में ये क्या है, ये dt हो गया, तो आप इसको लिखिएगा तो हो जाएगा d t by t square plus root fourteen whole square. इसको इंटीग्रेट करिएगा तो हो जाएगा one by root fourteen tan inverse t by root fourteen. T क्या है, x minus three by x, तो हो जाएगा x minus three by x root fourteen. तो ये पहले इंटीग्रल की वैल्यू हो गई। पहले इंटीग्रल में क्या किया, यहाँ पर one plus three by x square है तो इसलिए हमने x minus three by x whole square कर लिया। अब सेकेंड इंटीग्रल को फाइंड करते हैं। सेकेंड में ऊपर में है one minus three by x square d x, तो इसलिए नीचे में हम लोग लिख देंगे x plus three by x whole square. अब ये प्लस करने पे क्या हो रहा है, x plus three by x है ना, तो प्लस टू ये भी यानी कि प्लस सिक्स हो गया, तो सिक्स अंदर चला गया तो था एट तो टू ही बचा ना, तो इसको प्लस टू करना है यानी कि plus root two whole square हो गया। तो अब इस चीज़ को अगर आप u या कोई भी वेरिएबल मान लीजिए तो ऊपर में जो ये चीज़ है पूरा ये क्या है, डी यू है, तो क्या हो जाएगा d u divided by u square plus root two whole square. इसको इंटीग्रेट करिएगा तो क्या हो जाएगा one by root two tan inverse u by root two. U क्या है, x plus three by x by root two, और इन दोनों को माइनस करना है तो एक माइनस लगा दीजिए और लास्ट में इस वन बाई सिक्स को मत भूलिएगा, उसको लगा दीजिएगा, आंसर आ जाएगा। तो ये हुआ इस तरह के क्वेश्चंस को सॉल्व करने का तरीका जिसमें न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों में इवन पावर्स हैं एक्स के। आगे भी जब हम लोग इस तरह के इरेशनल फंक्शंस होंगे ना, कुछ x to the power four plus x square plus one type के होंगे, तो वहाँ भी इस मेथड को यूज़ करेंगे। Integration of irrational functions study करेंगे तो वहाँ भी आप इस मेथड का भरपूर यूज़ करिएगा कि नीचे वाले चीज़ को डिनोमिनेटर में जो भी है उसको x minus one by x whole square या x plus one by x whole square के टर्म्स में लिख दिया और ऊपर में one minus one by x square या one plus one by x square के टर्म्स में न्यूमरेटर को रिप्रेजेंट किया। तो इस मेथड को हम लोग आगे भी पढ़ते रहेंगे।